नमस्कार आप दिखने खबर 29 और मैं हूँ आपके साथ कंचर्ण। के बारे में विस्तास समझाया। प्रशाव और अपील को बताते हुए कहा कि कोरोना का खत्रा अभी चला नहीं है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे जले के नौगाव छेत्र अंतरगत दो कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। साथी कई प्रवासी मज़़ूर बसों के माध्यम से रोज जिले में प्रवेश कर रहे हैं। अत्यादिक सतर को सुरक्षित रहने की जरूरत है। इसलिए मेरा आप सभी से नुरोत है कि घरों से बहार निकलते वक्त मास्क जरूर पहने। साथी शेहर ग्रामीन चेत्र सभी दुकानदार मास्क पहनने के उपरांथी आपनी दुकाने संचालत करें। प्रशासन के नर्देशों का पालन ना करने की इस्तिती में संबंदत के खिलाब सक्त कारवाही की जाएगी। प्रशासन के लिए मैंने संकल्प लिया है कि बंदेल खंड के आज जिलाव मैं चेत्र प्रशाइब के लिए प्रशाइब करता हूं और आज मराजबर विधान सवा जब नोगों को जागरू कर रहां सोभे से मेरे साथ मैं शरी उमेश दुवेदी जी नहवाहां सी आए भूवी साथ में हैं कैम्रा में हैं आप सभी से निवेदन हैं क्रणों की लोगों से कोरोन वारेस के बारे में जागरू हो सब्सक्राइब है और हमने गाओं के आसपास के लोगों बताए कि आदमों ठके रखे हैं हाथ हों ताधाब हैं सदक रहें जो फुट की दूरी बनाएं और गाओं में कोई व्यक्ति बीमार हो सर्दी हो जुखाम हो बखार उसका तकाल उपचा सब्सक्राइब बाहर से आने वाले लोगों को ततकाल सुच्छना सब्सक्राइब करता हूं कि आप अपने अपने गाहों में साथानी शतक रहें एक बार मैं संतोस गंगेले सतक रहेंगे और हमेशा सतक रहें तो कि यह दुमानी साला चलने वाली है अभी इतनी जली से आपकी धूने वाली है केवल इसका बचाव सुरक्षाव साधानी में आप सभी को नमशकार करता हूँ जहन जह भारत बारत माता कीजे बंदे मातरम